Hello guys, welcome back to again iTech Hindi YouTube channel. मेरा नाम है ध्रुविन। आज की इस ब्रांड वीडियो में बात करने वाले कि रिसेंटली एप्पल ने iOS 17.5 update को अपने iPhone एंड आईपैड यूजर्स के लिए रिलीज़ किया है। iPhone के अंदर iOS 17.5 की साइज़ की बात करें तो अराउंड वन जी बी का अपडेट मिलने वाला है। इस iOS 17.5 के अपडेट के अंदर नंबर ऑफ फीचर्स, उसके साथ bug fixes and security updates आपको मिलने वाला है। आज की इस ब्रांड वीडियो में बात करने वाले कि iOS 17.5 का एक मेजर बग बहुत सारे iPhone यूजर्स के अंदर शो हो रहा है। Photos Bug की बात करें तो यहाँ पे वन ईयर से लेके टेन ईयर तक जो आपने जितने भी permanently photos को अपने iphone के फ़ोटोज़ ऐप्स या तो iCloud से delete किए हैं, ये सभी फ़ोटोज़ आपको iOS 17.5 को अपडेट करने के बाद आपकी फ़ोटोज़ एप्लीकेशंस के अंदर ये सभी फ़ोटोज़ शो हो रहे हैं। मेजर iPhone यूज़र्स को iOS 17.5 को अपडेट करने के बाद ये Photos Bug अपने iPhone यूज़र्स को शो हो रहा है। बहुत ही सारे iPhone यूज़र्स को माइंड में क्वेश्चन है कि मैंने अपना iphone को सेल कर दिया कि मेरे ये iphone के अंदर जो ओल्ड वाले फ़ोटोज़ थे वो recover होंगे। प्रोबेबली ऐसा है कि आपके iphone के अंदर आपका एप्पल आईडी या तो iCloud login होगा तो recover होने के चांसेस है, अदरवाइज 90.9% तो नहीं है। क्या आपने भी अपने फ़ोटोज़ एप्लीकेशंस के अंदर चेक किया है कि आपके ओल्ड पुराने फ़ोटोज़ जो permanently delete किए थे वो recover हुए हैं या नहीं है? प्लीज़ कमेंट सेक्शंस में कमेंट करके बताना। सॉल्यूशंस की बात करें तो ये तो एक iOS 17.5 का बग है, यहाँ पे आपको ऑफिशियली कोई सॉल्यूशंस नहीं मिलेगा, आपको वेट करना होगा iOS 17.6 तक का। बहुत ही सारे यूजर्स ने तो अपना iphone को रीसेट या तो रीस्टार्ट कर लिया, बट स्टिल ये बग अपने iphone में अवेलेबल है ड्यू टू iOS 17.5 update की वजह से। I hope आपको ये वीडियो की मदद से इजीली पता चला होगा कि iOS 17.5 में ये Photos Bug अवेलेबल है। आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज़ मत करना। I hope आपको वीडियो पसंद है, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, आपके फ्रेंड को भी शेयर कर देना ताकि ऐसी अमेजिंग टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियो लाता रहूँगा। Thank you so much, take care, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।